दोस्तों, आजकल direct selling business बहुत चर्चा में है। काफ़ी लोग इस बिजनेस को कर रहे हैं, लेकिन हम में से काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जो इसे करना तो चाहते हैं, लेकिन उनके मन में कुछ सवाल उठते हैं और वो थोड़ा घबराते हैं। आज उन्हीं सवालों के जवाब मैं अपनी इस वीडियो में क्लियर करना चाहूँगी, इसलिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। हो सकता है जिनके मन में इस बिज़नेस को लेकर जो सवाल हैं उनके जवाब क्लियर हो जाएं और उनका इस बिज़नेस को लेकर जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो चेंज हो सके।
चलिए देखते हैं कि आखिरकार direct selling business क्या है और ये कैसे काम करता है। ये बिजनेस करने की एक फास्ट और न्यू टेक्निक है जिसमें किसी भी प्रोडक्ट और सर्विस की मार्केटिंग डायरेक्ट कस्टमर के साथ की जाती है। ये बिजनेस करने का बहुत ही अच्छा और सस्ता रास्ता है, बशर्ते आपने किसी लेजिटिमेट डायरेक्ट मार्केटिंग कंपनी को चुना हो। Amway, Oriflame, Avon and Modi Care India की जानी मानी direct selling कंपनी है। डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज में इंडिपेंडेंट सेल्स रिप्रेजेंटेटिव का नेटवर्क बनाया जाता है, जो अपने पर्सनल नेटवर्क या कॉन्टैक्ट यूज करके प्रोडक्ट सेल करते हैं। यहाँ वे कंपनी के एम्प्लॉय नहीं होते, बल्कि सेल्फ एम्प्लॉयड माने जाते हैं।
इंडिया में सभी direct marketing companies Indian direct selling association यानी DSA के आधार पर काम करती हैं।
अब जानते हैं कि यहाँ पैसा कैसे कमाया जाता है। दरअसल direct selling कंपनीज दो तरह की होती हैं, single level marketing and multi level marketing. Single level marketing में कंपनी अपने डिस्ट्रीब्यूटर को पर्सनल सेल्स एक्टिविटी पर इनकम का एक हिस्सा कमीशन के रूप में देती है। यहाँ पर टीम नेटवर्क नहीं बना सकते हैं। मल्टी लेवल मार्केटिंग की बात करें तो इसमें सेल्स रिप्रेजेंटेटिव्स दूसरे लोगों को अपनी सेल्स टीम का हिस्सा बनाकर अपना अलग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क बनाते हैं। उन्हें अपनी सेल्स पर कमीशन, इंसेंटिव्स या बोनस मिलता है। मल्टी लेवल मार्केटिंग इंडिया में direct selling का सबसे पॉपुलर मॉडल है। Amway कंपनी भी इन्हीं में से एक है। direct selling मार्केटिंग में कस्टमर को अच्छे दामों पर गुड प्रोडक्ट्स मिल सकते हैं। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इसमें कस्टमर और सेलर्स डायरेक्ट कनेक्ट होते हैं और इसमें प्रोडक्ट की डिलीवरी कस्टमर के घर पर की जाती है।
direct selling business में डायरेक्ट सेल में कोई भी कम इन्वेस्टमेंट पर अधिक प्रॉफिट आसानी से कमा सकता है। इससे जुड़ने के लिए किसी भी एज की लिमिटेशन नहीं होती, हाँ, लेकिन 18 साल के बाद, और ना ट्रेन पर्सन का होना जरूरी होता है। इस बिजनेस में ज़्यादा पढ़े लिखे लोगों की ज़रूरत नहीं है। इसमें अनुभवी होना भी उतना ही मायने रखता है। यहाँ आपका कोई बॉस नहीं होता है। यहाँ आप अपने टाइम के हिसाब से और अपनी सुविधा और सहूलियत के हिसाब से काम कर सकते हैं।
डायरेक्ट मार्केटिंग पैसा कमाने के बेस्ट ऑप्शन में से एक है। अगर आप अनएम्प्लॉयड हैं या फिर स्टूडेंट हैं या फिर आप एक हाउस वाइफ हैं, तो ये आपके लिए अपने खाली समय में कुछ एक्स्ट्रा इनकम करने की बेस्ट अपॉर्चुनिटी हो सकती है। इसमें कोई रिस्क नहीं है, इसलिए आप बेफिक्र होकर direct selling business को ज्वाइन कर सकते हैं।